राधे राधे फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल ब्यूटी हट आज की वीडियो में मैं आपके साथ हिलेरी रोड़ा HD प्राइमर का रिव्यू करूंगी ये प्राइमर कैसा है इसके लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल ब्यूटी हट को और बैल आइकन को प्रेस कीजिए लेटिस वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए इसकी पैकेजिंग की बात करें तो यह 37 ग्राम की पैकेजिंग में है यह इसकी आउटर पैकेजिंग है यह कारड़ बोट की है इस पर company ने 18 hours mention किये हैं यानि company का claim है कि 18 गंटे तक skin पर stay करेगा यहाँ नीचे बार कोट दिया हुआ है और यहाँ पर इन्होंने सारी ingredients mention किये हैं तो आप चाहें तो यहाँ पर देख सकते हैं तो आप मैं इसे अंदर से दिखाती हूँ कि अंदर से इसकी packaging किस तरह की है बहुत ही simple sober सी black and white packaging है और अंदर से एक tube form में है इस tube का net weight 37 gram है और इसकी shelf life 4 years है और इसका MRP 199 रुपीज है इस tube को open करने के लिए simple rotating cap दी हुई है Hillary Roda का यह gel primer है और इसका color transparent है अब मैं इसे use करके बताती हूँ और ये भी बताती हूँ कि इसे किस तरीके से use करना है face पे से use करने से पहले face बिल्कुल clean होना चाहिए वैसे तो आजकल सबको ही पता है कि primer हम किस लिए use करते हैं बट जिने नहीं पता उनके लिए बता देती हूँ कि foundation को use करने से पहले आपको primer जरूर यूज करना है primer हमारी fine lines और pores को minimize करता है और silky smooth texture देता है बहुत ही कम amount में आपको इसे यूज करना है और अपनी finger की help से skin में हलके हलके से इसे मर्ज करना है primer यूज करने के बाद हमारी skin बिल्कुल smooth और silky सी हो जाती है और जब हम इस पर foundation apply करते हैं तो वो बिल्कुल easily लग जाता है ये एक oil free primer है और all skin types के लिए suitable है वैसे तो इसमें बहुत ही mild सी fragrance है वैसे तो इसे आप fragrance free product ही कह सकते हैं इसके ingredients में इन्होंने mention किया हुआ है कि इसमें paraben है और ये primer made in PRC है वैसे तो इस primer को मैंने कई बार यूज किया है मुझे किसी भी तरह की कोई irritation नहीं हुई है बट अगर आपकी skin sensitive है और आपको कोई irritation लगती है तो आप इस product को ना यूज करें और ना ही इस primer पर कहीं भी इन्होंने mention किया है कि ये organic है बाकी इन्होंने जो 18 गंटे इस पर mention किये हैं वो मैं कह नहीं सकती हाँ ये 8-10 गंटे तक तो face पे जरूर stay करेगा वैसे मेरे according ये primer अच्छा भी है और value for money भी है I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो please like, share and subscribe next वीडियो के साथ जल्दी मिलते हैं तब तक के लिए bye and thanks for watching